अब एक बात बताओ, कोई भी बन जाएगा, आला कमान बना के बेज़ेगा, तो कोई क्या भी घाड लेगा, ऐसा लग रहा है हमको भी कि वो राश्टे देक्ष बन जाएगे रास्तान का स्कीम सार पॉल बनेगा, मेरे को पता होता तो मैं आपको पता देगा देश में तीन-चार लोगों के लावा किसी को पता नहीं है, और मुझे लगता है कि जब तो कोई बनेगा नहीं तब तक कोई अथेंटिक न्यूज आप मानना मत, किसी कई तरह की बात आएंगी, कई तरह की एफ़ आएंगी, मुझे लगता नहीं है कि देश में चार लोगों तो कोई भी बन जाएगा आला कमान बना के बेज़ेगा तो कोई क्या भी घाड़ लेगा कोई बदल सकता है क्या तो बन जाए वैसे ही रास्तान चलने वाला है देखिए मैं आपको बता हूँ मुख्य मंतरी जो भी होंगे या आला कमान बना करेंगे ये नीचे के किसी को इसके उपर राय मशोराय पूछा नहीं जाएगा और जहां तक कि ये खबरें पिछले दिनों से लग रही हैं तो मुझे लगता है कि नॉमिनेशन और एलेक्शन एक महीने के अंदर अंदर पूरा हो जाएगा और एक महीने के अंदर अंदर आप लोगों के सामने सब कुछ हो जाए अब उस एक महीने का आप लोग इंतजार करें दो दिन पहले खबर चल जाए कि उससे भी कुछ होने वाला नहीं है वो तो ज तो फिर आप मेरे से सवाल पूछ रहे हैं जो आप मेरे से सवाल पूछ रहे हैं तो फिर आप मेरे से क्यों पूछ रहे हैं जब मेरे हाथ में इसको ते करना है सारे अमेले दिल्ली बुलाई रहे हैं तो कहीं ने कहीं तो इस होता है मैं भी अमेले हूं मैं तो यहां गुमरा ह जल्दी दोड चालू इसके आपको चिंता क्यों है आप देखो कॉंग्रेस पार्टी का राज है कि मुद्री कॉंग्रेस पार्टी का रहने वाला है और जनता जनार्दन की सेवा चलती रहेगी एक साल में चुना हो है बहुत ज्यादा उठा पटक की समय हो आपका नमर भी आ स सवाल हुआ है अभी हम सीख रहें अभी हम स्टुड़न्ट